आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ हमारे DIY Earrings जी हाँ आपके पास जो भी मैचिंग कपड़ा है या फिर मैंने ये फेल्ट शीट स्मगवाई थी Amazon से आप उससे अपने DIY मैचिंग Earrings बना सकते हो तो चलिए चलते हैं कि ये मैंने बनाए कैसे हैं देखो सबसे पहले आपको एक particular pattern में उनको काटना है जिस हिसाब से आपको अपने Earrings का design पसंद है अब यहाँ पर जो मैं glue यूज़ कर रही हूँ यह specific lease के लिए आती है यह भी Amazon से आपको इस लिए available हो जाएगी तो यहाँ पर Earrings को देखें मैंने आपस में यह जो इसके petals बनाए है मैंने felt sheets के इनको stick किया है and believe me guys यह process जितना fast आपको लग रहा है उतना fast नहीं है it's quite a time taking process उसके बाद यह मेरे पास nail art के न कुछ यह पढ़े थे beads चो मैंने सुचा कि इसके आगे लगाऊंगी तो बहुत सुन्दर लगेंगे तो चलो अब हमारे पास जो next हमने करना है वो है हमने लगाने है earring studs इसके back side पे इसको hold करने के लिए तो I was looking for के कहां पर हैं कहां पर हैं and यह हैं हमारे पास earring studs तो यह हमने यहां से pair of earring studs निकाला है जो भी हमने लगाना है और इसको मैं paste करूँगी हमारे earring के back side पे and मैंने silver color specifically choose किया क्यूंकि purple के साथ I believe silver अच्छा लगता है और इसके color fade होने के भी कोई chance नहीं golden होगा तो निकल जाएगा तो इसके back side पे पहले मैंने इसे gold करके यह काटा है और इसको लगाया है और उसके उपर मैंने यह चिपका दिये हैं और यह ready होगे हमारे DIY earrings मैंने यह half rose जैसा kind of pattern में बनाए हैं आप चाहो तो जादा भी बना सकते हो तो यह है इसकी final look जब मैंने यह पहने थे तो सब लोगों ने मुझे बोला था कि wow they are very beautiful अगर आपको वीडियो ची लगी है तो मेरी चनल को subscribe करना मिलते हैं next video पर तब तक के लिए बाई everyone अगर कोई और suggestion होगा तो ज़रूर बताना